इस तरीके से बनाओगे ना soyabean curry तो लोग पूछते ही रह जाएँगे कि इसका रेसिपी क्या है। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों, ज़रूर एक बार ट्राई तो बनता है। मैं यहाँ पर सोयाबीन ले रही हूँ और इसे मैं पहले से ही भिगो के रखी थी। आप इसे 10 मिनट के लिए नमक डालकर पानी में भिगो के रख लेना। अब हम कढ़ाई में लेंगे थोड़ा सा तेल और इसमें हम सोयाबीन को अच्छे से स्क्वीज करके इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो इसे बिना फ्राई किए ही करी बना सकते हो, पर फ्राई करने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। यहाँ पर हमारा सोयाबीन भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे कुछ इंग्रेडिएंट्स, यानी कि मैं यहाँ पर हाफ बोल दही ऐड कर रही हूँ, ये ज़्यादा खट्टा नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून धनिया powder, half teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon तीखी वाली पाउडर, हाफ टी स्पून हम किचन किंग मसाला डालने वाले हैं। हाफ टी स्पून गरम मसाला डालकर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे कि सोयाबीन अच्छे से मैरिनेट हो जाए। इसे हम मैरिनेट करके आधा घंटे के लिए रख लेते हैं। उसी बीच हम इसका मसाला का भी प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैं फिर से कढ़ाई में ले रही हूँ थोड़ा सा तेल और इसमें हम, मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज स्लाइस में लेकर इसे थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ जब तक कि ब्राउन ना पड़ जाए। हमें प्याज को थोड़ा सा ब्राउन करना होगा, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। मैं यहाँ पर किसी भी तरह की काजू या फिर मगज यूज़ नहीं कर रही हूँ। बिना काजू मगज के भी इतनी अच्छी, इतनी टेस्टी वाली करी बन सकती है, तो देखते हैं। अब हम इसमें प्याज को थोड़ा सा ब्राउन होने तक के लिए छोड़ देते हैं। बीच बीच में हम इस तरह से मिलाते रहेंगे। मैं यहाँ पर चार से पाँच लहसुन की कली डाल रही हूँ। इसे भी हम इसमें ब्राउन होने तक के लिए फ्राई करेंगे और थोड़ा सा अदरक के टुकड़े को छोटे छोटे पीसेस में कट करके इसमें डाल रही हूँ। तीखे के लिए मैं यहाँ पर दो रेड चिली यूज़ कर रही हूँ। आपको अगर ज़्यादा तीखा नहीं पसंद है आप इसे स्किप भी कर सकते हो, अगर तीखा खाना हो तो आप इसे डाल भी सकते हो। अब हम इसे अच्छे से भून लेते हैं जब तक कि ब्राउन ना हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक टमाटर। ज़्यादा टमाटर यहाँ पर यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि हमने दही यूज़ करके रखे थे, इसीलिए टमाटर मैं यहाँ पर एक ही डाल रही हूँ। अच्छे से भून लेते हैं सारे मसालों को हम। अब हम इसमें और कुछ नहीं डालने वाला है। यहाँ पर हम एक चुटकी नमक डाल लेते हैं कि टमाटर को बहुत जल्दी पकने के लिए। अब आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा मसाला अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं, टमाटर भी थोड़े थोड़े सॉफ्ट भी हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं ठंडे होने के लिए। ठंडे होने के बाद ही इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। फिर से कढ़ाई में हम लेंगे थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा जीरा का तड़का देंगे। मैं यहाँ पर कुछ साबुत गरम मसाला ले रही हूँ, यानी कि दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से सौते कर लेते हैं। इसे हम थोड़ा सा ही भून लेते हैं जैसे कि इसका एक अच्छा सा अरोमा करी में आ जाए।
मैं यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के प्याज को छोटे छोटे पीसेस में कट करके ले रही हूँ और इसे भी हम अच्छे से भून लेते हैं। अब यहाँ पर लेंगे हम हाफ़ टी स्पून के करीब ही इसमें हम लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छे से भून लेते हैं। जो हमने पेस्ट बना कर रखे थे मसालों का, इसे डाल लेते हैं और इसमें थोड़ा सा और कलर ऐड करने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर और इसे अब हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद आप मसाला का हालत भी देख सकते हो, बहुत अच्छे से भून चुके हैं। जो हमने मैरिनेट करके रखे थे सोयाबीन इसमें डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बोल में थोड़ा सा मसाला रह चुका है, इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके भी इसमें डाल देंगे और सारे मसालों को हम अच्छे से भून लेते हैं। पाँच मिनट लो फ्लेम पे भूनने के बाद आप देख सकते हो मसालों का कलर और टेक्सचर बहुत अच्छा दिख रहा है। यहाँ पर हमारा सोयाबीन ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हाफ ग्लास के करीब पानी। अच्छे से मिक्स करने के बाद ही दस मिनट के लिए ही लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं, जब तक कि इसका ऑयल अच्छे से रिलीज़ ना हो जाए। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा कसूरी मेथी हाथों से क्रश करते हुए और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप करी का कलर देख सकते हो, टेक्सचर देख सकते हो। मैं यहाँ पर थोड़ा सा अमूल फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। आप किसी भी तरह की फ्रेश क्रीम या फिर घर की बनाई हुई फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो, वो बहुत अच्छा रहता है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। मैं सजेस्ट करूँगी कि फ्रेश क्रीम की जगह आप क्या करो ना, थोड़ा सा मिल्क पाउडर को पानी में डालकर इसमें डाल देना, और भी बहुत अच्छा टेस्ट देता है। फ्रेश धनिया के पत्ते भी डाल देते हैं इसमें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर हमारा करी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व होने के लिए। थोड़ा सा धनिया के पत्ते और फ्रेश क्रीम के साथ इसे डेकोरेट भी कर लेते हैं। अब आप बताइए आपको करी कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो बनता है। इंस्टा और फेसबुक पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। एक बार ट्राई करना, अगर अच्छा ना लगे तो बिल्कुल लाइक मत करना, अगर अच्छा लगे तो लाइक बनता है। Thanks for watching my channel.